हेलो गैस कैसे है आप लोग स्वागा थे आप लोगों का फिर से मेरे एक नवे वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस के Samsung Galaxy A15 5G फोन में आप लोग notification tone को कैसे चेंज कर सकते हो अगर आपके पास एक Samsung Galaxy A15 5G फोन है और इस फोन में जो है आपको notification tone को चेंज कर देना है नोटिविकेशन आने पर आपके फोन में जो गैस एक sound आ रहे हो sound आपको पसंद नहीं आ रहे है तो आपको जो है दूसरा sound लगाना मतलब दूसरा tone आप लोग चेंज करके लगाना चाते हो तो कैसे आप लोग डूसरा जो है tone लगा सकते होगा इस तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को इसलिए वीडियो को लास तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल क आपको भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजिए तो चलिये गए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं रिंग टॉन को चेंज करने के लिए मतलब जो notification tone है उसको चेंज करने के लिए अपको सबसे पहले जो है अपने फॉन के सेटिंग्स में जाना है सेटिंग्स में जाते ही यहां पर एक option मिलेगा sound and vibration का तो इस sound and vibration पर click करेंगे click करने के बाद यहां पर आपको एक option मिलेगा notification sound का तो इस notification sound पर click करना है click करने के बाद यहां पर आपको बहुत सारे notification tone देखने को मिलेंगे तो यहां पर से अगर कुछ पसंद आ रहे आपको उसपे क्लिक करना है क्लिक करने के बाद बैग कर कर देना ऐसा करती आपको गिनॉटिभीगेशन साउंट ही stigma जाएगा अगर आपको जो है नोटिभीगेशन साउंड को जो यहां पर से सुनना है सिलेक करके तो आपका जो नोटिविकेशन टॉन है ना गैस वो चेंज हो जाएगा जैसे कि आपर देख सकते रेट्रो सिंट में ने सेट किया है अभी अगर दूसरे पर क्लिक करेंगे तो दूसरा नाम आ जाएगा तो कुछ इस तरीके से जो है आप लोग अपने सैमसंग गलेक्सी A15 5G फोन में नोटिविकेशन टॉन को चेंज कर सकते हो तो कैसा लगा आप लोगों कोई वीडियो अगर वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक कर दीजे और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजे मिलताएगा लेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई